कहा जाता है कि अल्ला ताला ने हर जानदार के रिस्क का बंदोबस्त किया हुआ है लेकिन आज के दौर में जहां एक जानब हम जैसे बहुत से शहरी बाइज़त रोज़कार के पीछे भागते नजर आते हैं तो वहीं कुछ लोग ऐसे पेशों से वाबस्ता हैं जिनको कुछ लोग हकीव नजरों से देखते हैं लेकिन अगर ये लोग ना हो तो शायद हमें इसकी कद्रों कीमत मालूम हो इन मेरेडिबान, नाई, मोची, वेटर और धोट से ऐसे चोटे पेशों से अपनी रोजी रोटी का बंदोबस करके जिन्दगी का पहिया रवा किये हुए हैं पैसे यह एक तब का जूते पालिश करने और उनकी मुरमत के काम से मुंसलिक है जिसे हम और्फियाम में मोची कहते हैं मोची को लोग सबसे हकीर इंसान समझते हैं लेकिन जबैर सोचे हैं अगर ये ना हूँ तो हमारे पाउं में चम-चमाते, लशकारे मारते, जूतों की जगा धूल और मटी से अटे हुए जूते हूँ एक तहकीक के मताविक दुनिया भर में तकरीबन 12 पीसद लोग हैं जो इस हकीर जाने वाले पेशे से वाबस्ता है मुक्तलिफ ममालिक में जूतों की पालिश के लिए मशीने लगी हुई हैं लेकिन पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भारत और इंडोनेशिया में जूतों की पालिश का काम मैनुल तरीके से किया जाता है